अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो के लेक्चर में हमने इस चैप्टर को एंड करना है और कुछ कुछ तो नहीं बल्कि काफ़ी सारे हमने आज फंक्शंस को देखने हैं जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। Cos, sin, tan, a cos, ये क्या है, इसका क्या काम है, किस तरह इस्तेमाल करते हैं, हम यहाँ पर वो चीज़ फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हमने इसको इस्तेमाल करने के लिए एक लाइब्रेरी होती है। अब लाइब्रेरी क्या होती है आपको अब दिखाता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर कि किस तरह क्या क्या लाइब्रेरीज होती है। हम वन बाय वन सब तकरीबन चीज़ों को यूज़ करेंगे और जो रह जाएंगे वो आप अपने घर पे ट्राई कीजिएगा ताकि आप लोगों को भी समझ में आ सके, ठीक है। अब लाइब्रेरी क्या होती है, यहाँ पर मैं पहले लिख दूँ लाइब्रेरी, ठीक है। ये एक नया ही खोल लेते हैं ताकि इसको सेव कर लेंगे। तो लेक्चर सिक्स है हमारा, lecture six dot C P P जैसे ही किया और इसको लिख लेते हैं पहले। लाइब्रेरी क्या होती है, लाइब्रेरी की बात करना, ठीक है। तो लाइब्रेरी हमारे पास होती क्या है, जिस तरह हम लोग लिखते हैं ना ये हैश इंक्लूड, ये हमारे पास एक लाइब्रेरी होती है C++ की, हैश इंक्लूड आईओ स्ट्रीम, ठीक है। ये एक लाइब्रेरी है जो कि आईओ स्ट्रीम नाम की एक लाइब्रेरी है हमारे पास, एक इसके पास के अंदर स्टोर होती है ऑलरेडी, जिसकी मदद से हम लोग यहाँ से input या आउटपुट दे सकते हैं, ठीक है ना। अब जब हमें इन फंक्शंस को यूज़ करना है तो हमें एक लाइब्रेरी को कॉल करना पड़ता है। तो हम यहाँ पे अपना लाइब्रेरी इंक्लूड करवाते हैं, हैश इंक्लूड सी मैथ्स, ठीक है, जो कि सी मैथ्स की लाइब्रेरी होती है। अब आपने यहाँ पे सिंपल यह काम करना है, using name space name space S T D, ठीक है, using name space S T D के बाद int मेन का फंक्शन बनाना है। int मेन बनाया आपने और int मेन के बनाने के बाद आपको सिंपल यूज़ करना है, पैरेंथेसिस आपने यूज़ कर लिए, ब्रैकेट इस्तेमाल करेंगे और हाँ रिटर्न ज़ीरो। आपने एक बेसिक स्ट्रक्चर इसका बना लिया। अब जो हमने काम करना था, जो आपको बता रहा था मैं ट्रिग्नोमेट्रिक के आइडेंटिटीज, let suppose हम स्टार्ट करते हैं tan से, ठीक है ना। तो मैंने एक बना लिया और आपको पता है कि आर्गूमेंट हमेशा रेडियन के अंदर जाते हैं, ठीक है। जो भी हम वैल्यू देते हैं वो किसके अंदर कंसीडर की जाती है, रेडियन के अंदर कंसीडर की जाती है। तो आपको चेंज करनी पड़ेगी, तो आपने यहाँ पे पाई की वैल्यू बना लेते हैं वन एटी। आपने पाई की वैल्यू एक वन एटी बना ली, जैसे कि हम लिखते हैं ना tan पाई बाय फोर, तो ये रेडियन के अंदर हम अपना आंसर दे रहे होते हैं। तो इस तरीके से हम अपना काम करेंगे यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पे मैंने बना लिया, float बनाता हूँ। float मैंने इसलिए बनाया है ताकि क्योंकि मेरी वैल्यूज़ हैं वो पॉइंट में जाएंगी, तो मैंने float बनाया और a is equal to ten लिखा मैंने, और पाई बाय मैंने फोर लिख दिया। पाई बाय फोर हमारे पास क्या होता है, पाई बाय फोर हमारे पास वन के बराबर इक्वल आ रहा होता है। मैंने जैसे ही लिखा और मैं यहाँ पे सी आउट जैसे ही करवाऊंगा तो आप देख सकते हैं कि मुझे मेरा आंसर क्या मिलेगा। मैंने ये किया और ये एफ नाइन प्रेस किया तो मुझे अच्छा यहाँ पे मिस्टेक थी, हैश इंक्लूड है, एफ नाइन प्रेस करूँगा, एफ नाइन प्रेस किया। अब यहाँ पे मुझे कुछ एक और मिस्टेक दे रहा है, वो क्या है, हैश इंक्लूड सी मैथ्स लिख दिया। मेक श्योर कि आपने सी मैथ लिखा हो, मैथ्स ना लिखा हो। एफ नाइन, तो यहाँ पे भी एक एरर है। देखें मैंने यहाँ पे पाई के साथ कुछ दिया नहीं है कि ये इंटीजर है क्या है, तो ये मेरे पास एक इंटीजर है, तो मुझे यहाँ पे इसको इनिशियलाइज करवाना पड़ेगा। data type मुझे बताना पड़ेगा, data type दिया मैंने और इसको मैं करूँगा तो मेरा आंसर अप्रोक्सीमेशन के थ्रू आता है, इसके अंदर बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर नहीं आता। तो one point six seven eight इस तरीके से मेरा आंसर आया है, ठीक है। अब बिल्कुल इसी तरीके से आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ पर ए टेन भी लगा सकते हैं। कैसे, बस आप देखें यहाँ पर। तो I hope समझ आ गया होगा। जैसे ही आप यहाँ पे ए टेन यूज़ करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हम कोई सी भी वैल्यू डाल देते हैं, लेट सपोज वन डाल देते हैं, ठीक है, ब्रैकेट के अंदर वन डाल देते हैं, तो हमें देखते हैं आंसर क्या मिलता है। एफ नाइन प्रेस करूँगा मैं तो ज़ीरो पॉइंट सेवन एट, ये मुझे रेडियन के अंदर आंसर दे रहा है अपना, ठीक है ना। ये मुझे जो आंसर दे रहा है वो रेडियन के अंदर आंसर दे रहा है। तो इस तरीके हम अपना काम कर सकते हैं। तो I hope समझ आ गया होगा ये वाला फंक्शन ट्रिग्नोमेट्री वाला। अब हम बात कर लेते हैं आगे फंक्शंस की, जो कि हैं एक्सपोनेंशियल, लॉग और लॉग टेन, ठीक है। एक्सपोनेंशियल का क्या मतलब है, power. आप जितनी power देना चाह रहे हैं ना, मीन्स कि आप लिखेंगे एक्सपोनेंशियल power टू। इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है, आप ई एक्स पी लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद power लिख दें आप, मतलब कि आप ब्रैकेट के अंदर power डाल दें। तो इसको देखें किस तरह इस्तेमाल करेंगे, इसको हटा देते हैं, A is equal to exponential E X P लिखा आपने और यहाँ पे आप फाइव डाल दें, तो आपको आंसर क्या मिलना चाहिए, आपको यहाँ पे सिंपल आंसर मिलना चाहिए ट्वेंटी फाइव। अब इसको हम रन करके देखते हैं, एफ नाइन दबाया मैंने तो मुझे जो आंसर मिला है वो वन फिफ्टी थ्री, एक मिनट, I think mistake हो गई है, एक्सपोनेंशियल फाइव है तो हम्म, एक मिनट ज़रा। तो जो हमारा फंक्शन है वो असल में काम ये कर रहा है, जो आपको ये दिखाऊं one forty eight point one three, तो यहाँ पे मैं कंफ्यूज हो गया था। असल में जो ई एक्स पी होता है ये एक्सपोनेंशियल होता है, जो आपके पास कैलकुलेटर के अंदर ई की वैल्यू होती है I think three point Euler value आप लोगों ने पढ़ी होगी, मुझे ठीक से याद नहीं है, थ्री पॉइंट समथिंग होती है। आप ई प्रेस करें आपके पास कुछ ना कुछ वैल्यू आ जाएगी। तो आपके पास ये ई की वैल्यू दे रहा है, ठीक है ना। अब इसका क्या मतलब है, ई की power फाइव, इसका क्या मतलब है, ई की power, ई एक्स पी का मतलब है ई, और ब्रैकेट के अंदर जो लिखा हुआ है इसको मैं कैप बना के फाइव लिख देता हूँ। तो अब जब ई की power आप फाइव प्रेस करेंगे तो आपके पास उसका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये होता है। अब जो आप लोगों को मैं बताना चाह रहा था वो होता है power का। तो पी ओ वी जैसे ही आप लिखेंगे ना power, पी ओ डब्ल्यू, तो ये मतलब होता है power. अब किसकी power, टू की power फाइव या power क्या चीज़, तो आप हम इसको इस चीज़ से देख लेते हैं। जैसे मैं टू लिखता हूँ यहाँ पर, एफ नाइन प्रेस करूँगा तो मुझे एक एरर थ्रू कर रहा है। तो power किसकी चाहिए ना, तो टू की power टू, तो हम यहाँ पे इनिशियलाइज क्या करवा दें, जैसे कि लेट सपोज मैं यहाँ पे टू दे देता हूँ, टू इंटू, तो इसको अब रन करके देखते हैं। आ, नहीं, मिस्टेक दे रहा है कुछ। तो यहाँ पर power टू, I think इसको इस्तेमाल करना था, प्लॉट बना लिया, power टू दे दिया, और power के ऊपर इसका जो syntax होता है वो होता यही है, यहाँ पे लिखा हुआ है। अच्छा हाँ, यहाँ पर आपको इस तरीके से देना है कि आपने यहाँ पे वैल्यू दे दी, अब टू की power क्या, आप टू की power फाइव दे रहे हैं, तो आपको आंसर क्या मिलेगा, थर्टी टू। तो आपको आंसर देखें यहाँ पे क्या मिल रहा है, थर्टी टू आपको आंसर मिल रहा है। सबसे पहले आपको आर्ग्यूमेंट देना होता है, मैं इसका syntax यहाँ लिख लेता हूँ और आप यहाँ पे नोट डाउन कर लें। power, यहाँ पे आपने वैल्यू देनी है, वैल्यू और raised power, raise to the power, ठीक है ना। इस तरीके से देते हैं कि आपको जो भी आपको देना है, या आप कह सकते हैं सिंपल power, या आप डिग्री कह सकते हैं कि आपको कितनी डिग्री देनी है। power लिखें, वैल्यू लिखें और आप उसका आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से power यूज़ होता है। अब बिल्कुल इसी तरीके से आप इसको लॉग भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप लोगों को पता है किसी को लॉग टू का आंसर, जो कि बहुत कॉमन है, आप लोगों ने काफ़ी जगह यूज़ किया होगा, फिजिक्स के अंदर भी यूज़ किया होगा, तो लॉग टू का जो आंसर आता है और रेडियो एक्टिव डिके के अंदर भी यूज़ किया होगा ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। तो चेक करते हैं इसका आंसर लॉग टू, तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। तो देखें हम आधा आंसर ही यूज़ करते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, ठीक है। तो आपने आंसर देख लिया, हम इसको इस तरह कर सकते हैं। अब एक चीज़ आती है square root और cube root. तो square root जैसे हम यूज़ करते हैं एस क्यू आर टी लिखते हैं, S Q R T means के स्क्वायर और ये root, square root of two. तो मैं यहाँ पे square root of फोर लिखता हूँ, तो देखते हैं मुझे आंसर क्या मिलेगा, टू मिलता है या नहीं मिलता। एफ नाइन प्लस किया मैंने तो मेरा आंसर क्या मिल गया, देखें यहाँ पर, यहाँ पे मेरा आंसर आ गया है टू, ठीक है। अब ऐसे ही मैं अगर इसको यहाँ पे हंड्रेड लिख दूंगा तो मेरा आंसर क्या टेन आएगा?
तो देखिए मेरा आंसर टेन आ गया। तो कुछ मुश्किल नहीं हुई, तो मैंने फंक्शन को यूटिलाइज करके अपना power वाला काम को आसान कर लिया, ठीक है। अब बिल्कुल इसी तरह हम यहाँ पे cube root यूज़ कर सकते हैं। तो क्यूब, ठीक है ना, सी बी आर टी होता है वो क्यूब, ठीक है, और ये रूट। अब अगर मुझे यहाँ पर चाहिए 125 का रूट तो मेरा आंसर आना चाहिए 5। चेक करते हैं तो मेरा आंसर आ गया 5, ठीक है। इस तरीके से आप अपने आंसर को अपने मुताबिक कर सकते हैं cube root का फंक्शन इस्तेमाल करके और इस तरीके से, ठीक है। मैंने आप लोगों को power बता दिया है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे round ऑफ का फंक्शन आ जाता है और ये मैं बता दूँ, और ये जो फंक्शन है इंपॉर्टेंट फंक्शन है, अच्छे से आप पता होने चाहिए, ठीक है। एक floor है, एफ mod है, trunc है, round है। floor का क्या मतलब होता है, अगर आप अपने रोज़मर्रा में भी देखें, floor का मतलब होता है ज़मीन, ठीक है। कुछ भी वैल्यू होगी ना, कुछ भी वैल्यू होगी उसको ज़ीरो के मीन्स के नीचे की तरफ ले आएगी। लेट सपोज 5.5 है, ठीक है, आपके पास जो आंसर आ जाएगा अगर आप floor इस्तेमाल कर रहे हैं तो, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा सिंपल 5। mod पता होता है सबको कि mod क्या होता है, अगर कोई नेगेटिव वैल्यू भी आ जाए तो उसे क्या कर दे, पॉजिटिव बना दे, और ये एक रिमाइंडर के इस्तेमाल करवा रहे होते हैं, ठीक है। trunc क्या है, ट्रंकेशन, trunc बिल्कुल सिमिलर है floor के, लेकिन इसके अंदर एक चीज़ होता है कि ट्रंकेशन कब होती है। ट्रंकेशन उस वक्त होती है जब हमारे पास फंक्शन यूज़ कर दें और ये हमेशा जो ज़ीरो की तरफ अपनी वैल्यूज़ को लेके जा रहा होता है। अब देखते हैं जब इसको इस्तेमाल करेंगे। round का मतलब तो आपको पता है round ऑफ होता है, जब भी वैल्यू बड़ी होती है तो हम उसको round कर देते हैं, ठीक है ना। और एक फंक्शन और रह गया ceil। ceil का मतलब होता है कि आप अपनी वैल्यू को एक अप कर दें, मतलब कि जैसे कि ceil का क्या मतलब होता है रोज़मर्रा में कि छत होती है, तो मतलब कि आप अपनी वैल्यू को बढ़ा दें, ठीक है। आपने ये मेथड अपने घर में ट्राई करने है, एफ एब्स, ठीक है, मीन्स के floating point number of absolute, ठीक है ना। एब्सोल्यूट कोई भी नेगेटिव नंबर आएगा उसको पॉजिटिव कर देगा, और ये भी एब्सोल्यूट है, ठीक है। ये float के लिए इस्तेमाल होता है, अगर आपके पास कोई नंबर पॉइंट में, अगर आपके पास कोई नंबर इंटीजर में तो आप ये यूज़ कर लें। हम अभी ये पांच मेथड को यूज़ करते हैं और समझते हैं कि किस तरीके से यूज़ होते हैं ये। तो इसको ज़रा कर लेते हैं, मिटा देते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ बना देता हूँ इंटीजर के नाम से, ए नहीं float बनाते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ आए। वो float बनाया A is equal to three point four, three point six बना लेते हैं, चलें, ठीक है। एक ही बनाते हैं ताकि उसको अच्छे से समझेंगे हम, और एक और बना लेते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। B is equal to One two point two point three two point four बना लेते हैं, ठीक है। एक हमने ये काम किया, फिर हम नेगेटिव पार्ट के लिए भी देख लेते हैं, पहले पॉजिटिव पार्ट चेक करते हैं फिर नेगेटिव पार्ट, ठीक है। तो सी आउट सील में से यहाँ पे सील ही लिख रहा हूँ और इसकी वैल्यू लिख देंगे यहाँ पर। इसको इस्तेमाल किस तरह करते हैं, सील लिखा आपने और यहाँ पे आपने 3.6 कर दिया। बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे कंट्रोल डी में प्रेस करते जाऊँगा तो मेरे पास वैल्यूज़ आ गई 4, और एक और मैं बार करता हूँ तो 5 मरतबा। तो सील के बाद floor है, ठीक है, floor हुआ तो आपने यहाँ पे भी इसको floor कर दिया, एफ एल ओ आर। अच्छा, आपने जब यहाँ पे वैल्यू लिखी तो आप यहाँ पे कर सकते हैं ए लिख दें, यहाँ पर भी ए लिख दें, यहाँ पर आप बी लिख दें, यहाँ पर आप ए लिख दें और यहाँ पर आप दोबारा से बी लिख दें, डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है। एक floor लिखा हमने, एक हम लिखते हैं round का, एक हम लिखते हैं trunc का, T R U N C truncation, और दूसरा क्या बचा लास्ट में कुछ था नहीं तो चले मैं यही रखते हैं। इसी तरह यहाँ पे भी चेंज कर लेते हैं, round R O U N D round, और यहाँ पर हम trunc, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, ट्रंकेशन का सील का मतलब होता है कि जो भी वैल्यू होगी ना उसके अंदर एक प्लस कर दो, मीन्स कि आप उसको बढ़ा दो, round ऑफ कर दो, सील का मतलब होता है। तो सील ऑफ ए मीन्स कि 3.6 है ना, अगर ये 5 से बड़ा होगा, कुछ भी वैल्यू होगी ना, अगर ये 3 भी है, 3.2 भी है, तो मुझे इसका आंसर क्या मिलेगा, सिंपल वो 4 कर देगा। सील का मतलब होता है इसके अंदर बस आप ऐड कर दो एक, आप उसके अंदर एक ऐड कर दो, डेसिमल नंबर को नहीं, जो इंटीजर पार्ट है उसके अंदर आप एक ऐड कर दो, तो आंसर मेरा क्या मिलेगा, 4। अब floor का क्या मतलब है, मैंने floor बी लिखा है, तो जो भी इंटीजर है आप उसके अंदर एक कम कर दो तो मुझे यहाँ पे 2 मिल जाएगा, ठीक है। अब round का क्या मतलब है, round का मतलब ये होता है सील, आप इसको round ऑफ कर दें। अब round ऑफ का आपको पता है अगर 3.5 से ग्रेटर देन है तभी वो round करेगा, ठीक है। अब देखें मैंने कौन सा यूज़ किया है, ये वाला यूज़ किया है 2.4। तो ऐसा करते हैं हम यहाँ पे भी एक round यूज़ कर लेते हैं, R O U N D, ठीक है, round यूज़ किया, मैं यहाँ पे भी एक round यूज़ कर रहा हूँ, R O U N D, ठीक है। और मैं यहाँ पर अब ए ले लेता हूँ, हम इसके रिजल्ट चेक करेंगे, ठीक है। इसका आंसर आपके पास क्या हो जाना चाहिए, 2 ही होगा आपके पास, और इसका आंसर आपके पास हो जाएगा ए है तो आपके पास इसका आंसर 4 हो जाएगा। ट्रंकेशन का मतलब होता है कि आपका जो आंसर है वो 0 के करीब करीब आए, तो 0 के करीब कौन सा आंसर जा रहा है आपका, 4 आंसर करीब होता है 0 के या 2 आंसर करीब होता है। तो आपने देखा कि 2 करीब होता है 0 के, तो आपका आंसर क्या आएगा, 2 आएगा, इस तरीके से, ठीक है। एफ नाइन प्रेस करते हैं और पहले यहाँ पे एंड लाइन भी दे देते हैं, बैक स्लैश एन, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे बैक स्लैश एन, मैंने फॉरवर्ड स्लैश यूज़ कर दिए, back slash N back slash N. तो मेरा आप आंसर मैच भी कर सकते हैं ऑलमोस्ट। ceil था जो हमारा, उसका आंसर फोर था, ठीक है। floor का आंसर थ्री, अच्छा मैंने ए यूज़ किया था तो ए के अंदर मेरे पास थ्री पॉइंट सिक्स है, तो floor के अंदर इंटीजर में से एक कम हो जाएगा, ठीक है। जो भी वैल्यू होगी ना पॉइंट वाला डेसिमल कम हो जाएगा और ये यहाँ पे हो जाएगा, माय मिस्टेक। round आप देख सकते हैं यहाँ पे टू हो गया, ठीक है। round ऑफ अब यहाँ पे आपका टू हो गया। ट्रंकेशन के अंदर आपके पास ये थ्री में चला गया है, तो इसके अंदर भी ट्रंकेशन में यही हुआ है कि पॉइंट वाला हटा दिया है और यहाँ पे round ऑफ क्या हो गया है, फोर हो गया है, ठीक है। तो ट्रंकेशन के अंदर भी देख लेते हैं दोबारा। ट्रंकेशन का मतलब ये है कि आपका इंटीजर वाले पार्ट में नहीं, डेसिमल वाला पार्ट है वो रिमूव हो जाएगा, ठीक है ना। तो round ऑफ के अंदर, floor के अंदर सॉरी, और trunc के अंदर सिमिलर काम होता है कि आपके पास अगर पॉइंट के अंदर आ रहा है पॉइंट रिमूव हो जाएगा और सिंपल आपके पास इंटीजर बच जाएगा। अगर आप यहाँ पर अगर round सॉरी जो floor है बड़ा होता तो हम यहाँ पे सिंपल फोर कर देते हैं, इसको हटा के एक प्लस कर देते हैं। अब कुछ एक काम था जिसको मैं यूज़ करवाना चाह रहा हूँ, वो नेगेटिव साइन का, ठीक है ना। नेगेटिव साइन में देखते हैं हम क्या होता है। दोनों को नेगेटिव साइन ले लेते हैं। जब दोनों को नेगेटिव साइन लेंगे तो ceil में क्या होगा, अब आप यहाँ पर एक नंबर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे यूँ कर रहा हूँ, minus one minus two minus one, फिर ज़ीरो होता है, फिर वन होता है, फिर टू होता है, फिर थ्री होता है, एंड ये चलता रहता है, ठीक है। अब ceil का मतलब होता है एक बढ़ा दो। अब माइनस थ्री पॉइंट सिक्स है तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, फोर लिख लेते हैं, माइनस का फोर, माइनस का फोर कॉमा माइनस का थ्री कॉमा। तो हमने अभी यहाँ तक काम कर लिया। अब ये समझ लेते हैं अच्छे से, ceil ऑफ ए, ठीक है। अभी माइनस थ्री बड़ा होता है या माइनस टू, तो अब आपने देखा यहाँ पे माइनस टू क्या होता है, बड़ा होता है। तो आपने यहाँ पे असल में बढ़ाना है। जब आप इसको बढ़ाएंगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। floor का मतलब होता है इसमें से एक कम कर दो। अब कम क्या होता है, माइनस थ्री पॉइंट सिक्स छोटा होता है या फोर बड़ा होता है, आ, या माइनस फोर छोटा होता है। आपने देखा कि माइनस फोर छोटा होता है। हम जितनी मरतबा लेफ्ट की तरफ जाते जाते हैं ना, हम जितनी मरतबा लेफ्ट की तरफ जाते हैं, इसको मैं यहाँ लिख दूँ ज़रा, हम जितनी लेफ्ट की तरफ जाते हैं हमारी वैल्यू क्या होती है, स्मॉल हो रही होती है, ठीक है ना। हमारी वैल्यूज क्या होती है, स्मॉल होती है। तो हमारी वैल्यू क्या स्मॉल हो जाएगी, माइनस फोर आ जाएगा। अब जो असल में मुझे समझाना है वो trunc है। तो trunc के अंदर देखें क्या होता है, और ये पेपर में आता है। ट्रंकेशन का मतलब यह है कि नियर टू जीरो। अब जीरो की तरफ क्या है आपके पास, माइनस थ्री है, तो जीरो की तरफ ये जा रहा है इस राइट हैंड साइड की तरफ।
तो अब जीरो की तरफ आपके पास क्या जा रहा है, ये जा रहा है, तो आप यहाँ पर आपके पास आंसर में क्या आ जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा सिंपल, ठीक है। आपको अपना आंसर ट्रंकेशन के अंदर नियर टू जीरो लेके आना है। अगर आपकी वैल्यू जीरो के पास आ रही है, ठीक है ना, जीरो जानी चाहिए। लेट सपोज यहाँ पे पॉजिटिव था तो हमारा आंसर फिर भी पीछे आ रहा था, अब यहाँ पर भी हमारा आंसर पीछे की तरफ आएगा क्योंकि हमने यहाँ पे जीरो की तरफ पॉइंट करवाना है। मैंने एफ फाइव दबाया, इसको ज़रा कमेंट कर दूँ, एफ नाइन प्रेस किया, स्क्रीन बंद करने पहले एफ नाइन, तो ceil में मैंने आपको जैसा बताया था कि माइनस थ्री आपके पास आ जाएगा क्योंकि नियर टू जीरो की तरफ जा रहा होगा, ठीक है। floor में माइनस फोर आ गया क्योंकि हमने कम करना होता है तो थ्री पॉइंट सिक्स था, उससे ज़्यादा, उससे कम क्या होता है माइनस फोर, फिर round ऑफ में माइनस टू, trunc में देखें फिर थ्री आ गया माइनस थ्री, और round में आपको पता है माइनस फोर। तो ये काम बेसिक ऑपरेशन है जो कि काम कर रहे होते हैं। आई थिंक कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी इसके अंदर अब, और कुछ प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि हम हर मैटर को डील कर सकें, ठीक है। आई होप समझ आ गया है, और कुछ प्रॉब्लम हो तो ज़रूर मुझे बताइएगा। Thank you.